Hello everyone, welcome to my YouTube channel Rashi's Ras. तो आज आपके लिए आई है चौथी थाली। तो चलिए इसमें मैंने क्या बनाया है देखते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो हम सबसे पहले बना लेते हैं मूंगफली का हलवा। तो यहाँ मैंने एक कटोरी के करीब मूंगफली ले ली, कच्ची मूंगफली है। अगर आप इनका वेट करेंगे तो ये 50 ग्राम करीब है। अब हमें सबसे पहले इसको ड्राई रोस्ट करना है। इसमें कोई भी घी ना डालें, बस ऐसे ड्राई रोस्ट करना है क्योंकि इनका छिलका निकालना है, क्योंकि इसका हलवा बनाना है मूंगफली का। तो इसलिए इस तरह से इन्हें अच्छे से रोस्ट कर लें। इस तरह से लगे आपको थोड़ी सी भुनने लग गई हैं और इनका छिलका आसानी से निकल जाए। इस तरह से चेक कर लें हाथ से। अब देखिए आप आसानी से छिलका निकल रहा है। बस अब यहाँ पर ये मैंने छिलके निकाल के साफ़ कर ली है मूंगफली। बिल्कुल छिलका बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए क्योंकि हमें इसका हलवा बनाना है। तो सबसे पहले एक मिक्सी का जार ले लिया है मैंने यहाँ पर और इसका ये पाउडर तैयार कर लिया है। आपको पाउडर एकदम फाइन तैयार करना है, बिल्कुल भी एकदम दरदरा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल फाइन पाउडर तैयार करना है क्योंकि हमें इसका हलवा बनाना है। अब यहाँ मैंने एक कढ़ाई रख ली है, इसमें मैंने दो से तीन चम्मच देसी घी डाल लिया था। थोड़ा सा उसे गर्म कर लें देसी घी को और उसके बाद इस पाउडर को इसमें डाल दें। जैसे हम सूजी का हलवा बनाते हैं सेम उसी तरह बनाना है, बस इसमें हमें दूध का यूज़ करना है। अब यहाँ आप इसे भून लें अच्छे से। दो से तीन मिनट में लगेंगे बस इसे भूनने में। यहाँ मैंने एक दो चम्मच के करीब देसी घी और डाला है, तो इस तरह से चार से पाँच चम्मच के करीब देसी घी डाला है इसमें। और बाकी आपकी क्वांटिटी है उस अकॉर्डिंग डालें, लेकिन बहुत ज़्यादा भी घी ना डालें। अभी मेरी मूंगफली का पाउडर है वो भुन चुका है। यहाँ आपको दो से तीन, तीन से चार मिनट बस आपको भूनना है मूंगफली, इससे ज़्यादा नहीं। अब मैंने यहाँ टोटल दूध डाला है ये एक कटोरी। इस तरह से आप इसको थोड़ा सा चलाते रहें। अब थोड़ा सा ये गाढ़ा हो जाए इस तरह से, तो यहाँ ये लिए मैंने आधा कटोरी चीनी, इसे डालें। मूंगफली से आधी चीनी लेनी है। अगर मूंगफली आपकी 100 ग्राम है तो 50 ग्राम लेनी है। अगर यहाँ मैंने मूंगफली 50 ग्राम ली थी तो चीनी 25 ग्राम है। अब ये कुछ ड्राई फ्रूट्स, ड्राई फ्रूट्स आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ मैंने काजू, बादाम, पिस्ता और ये थोड़े से इलायची पाउडर, वापस इसे मिला लें। बस आपको ये मिलाते रहना है वरना आपका हलवा नीचे लग सकता है, तो इसे इस तरह से मिलाते रहें। अब बना लेते हैं हम अपनी लौकी की सब्ज़ी। तो यहाँ मैंने 250 ग्राम लौकी ली है और इसमें मैंने एक बड़ा आलू डाला है। आलू ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें वरना रहने दें। अब यहाँ मैंने एक बड़ा टमाटर ले लिया था और इसमें दो हरी मिर्च भी काट कर डाल दी है। अब ये काली मिर्च ये कुटी हुई है और ये गरम मसाला जो मैंने बनाया था और उसका जो पीछे का दरदरा बच गया था ये वही गरम मसाला है। और ये सेंधा नमक दो छोटी चम्मच।
अब यहाँ एक कुकर ले लीजिए। लौकी की सब्ज़ी की जगह आप आलू की बना सकते हैं, लेकिन आलू से ज़्यादा अच्छी आपकी लौकी की सब्ज़ी होती है और हेल्थी भी होती है, तो आप लौकी की सब्ज़ी बनाकर देखें। यहाँ मैंने दो से तीन चम्मच देसी घी लिया है फिर से, और यहाँ एक छोटी चम्मच जीरा डाल दिया है। थोड़ा सा इसे क्रिंकल होने दें और फिर इसमें ये टमाटर और हरी मिर्च डाल दें। व्रत वाली सब्ज़ी में हमें कोई ज़्यादा तामझाम नहीं करना पड़ता है, बस इसे हल्का सा ही भूनें, क्योंकि कोई इतने ज़्यादा मसाले भी नहीं डलते जिससे हमें ज़्यादा भूनना है, बहुत जल्दी से बन जाती है ये। अब इसमें ये सारे मसाले डाल दें एक साथ ही, गरम मसाला, कुटी हुई काली मिर्च और ये सेंधा नमक। आप यहाँ ध्यान रखें कि हमेशा जब भी कोई सब्ज़ी बनाए या कोई भी चीज़ बनाए तो जो काली मिर्च होती है उन्हें फ्रेश ही कूट कर यूज़ करें तो आपका ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपके पास पाउडर है तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन उसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता जितना इस कुटी हुई काली मिर्च का आता है। फ्रेश ही कूट के डालें काली मिर्च तो ज़्यादा अच्छा आएगा। अब इसमें ये डाल दें, बस एक से दो मिनट ही आपको ये भूनना है टमाटर, और इसमें लौकी और आलू डाल दें। आलू पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें वरना केवल लौकी भी बना सकते हैं आप। आलू की सब्ज़ी को रिप्लेस करके आप इसे ज़रूर बना के देखें एक बार, और ये खाने में भी बहुत टेस्टी भी होती है और हेल्थी भी। अब यहाँ मैंने एक कटोरी दूध लिया है, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप दूध ना डालना चाहें तो आप इसकी जगह पानी यूज़ करें और इसे पानी में बनाएं जैसे हम नॉर्मल सब्ज़ी बनाते हैं। अब मैंने यहाँ एक कटोरी दूध डाला था और ये आधी कटोरी पानी, तो आप दूध की जगह पानी डाल सकते हैं, तो यहाँ आप डेढ़ कटोरी पानी डाल दीजिएगा और इसे ऐसे ढक दीजिए। अब इसमें दो से तीन सीटी आने दें और उसके बाद इसकी फिर गैस को बंद कर दें। बस तीन सीटी तक आपकी सब्ज़ी आराम से तैयार हो जाती है। आप ये देखिए सब्ज़ी बिल्कुल एकदम परफेक्टली तैयार हुई है। तो अब बना लेते हैं हम अपना लौकी का रायता। तो यहाँ मैंने ये आधी कटोरी के करीब दही ले लिया था और ये कद्दूकस करके लौकी बॉईल कर ली थी। लौकी का रायता आप अपने खाने में ज़रूर यूज़ करें अगर आप नवरात्रि के व्रत रख रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा हेल्थी होता है। तो आप इसे डेली डेली ही बनाएं और डेली ही इसे अपने व्रत में यूज़ करें। अब यहाँ मैं थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल दिया है, काली मिर्च पाउडर और सेंधा नमक। तो अब बना लेते हैं हम अपनी पूड़ियाँ। तो यहाँ ले लिया है मैंने कूटू का आटा, इसकी जगह आप राजगिरी का आटा भी ले सकते हैं और उसकी भी बना सकते हैं। और आप सिंगाड़े का आटा और कूटू का आटा आधा आधा मिलाकर भी पूड़ियाँ तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ ले लिए थे मैंने चार आलू। आलू की क्वांटिटी आप थोड़ी ज़्यादा ही रखें क्योंकि कूटू का आटा काफ़ी गर्म होता है, तो इसलिए आप इसमें क्वांटिटी आलू की थोड़ी ज़्यादा रखें और इससे आपकी पूड़ियों का जो टेस्ट है वो भी अच्छा आएगा। अब यहाँ ले लिया है मैंने आधी छोटी चम्मच सेंधा नमक और ये थोड़ी सी काली मिर्च, ये भी आधी छोटी चम्मच के करीब है। इससे आपकी पूड़ियों का जो टेस्ट है वो अच्छा आएगा। आप अगर अजवाइन खाते हैं व्रत में तो आप थोड़ी सी वो भी डाल लें, अगर नहीं खाते तो रहने दें।
अब आप इसे पहले आलू और आटे जो आटा है और आलू से पहले अच्छे से मिला लें, तब पानी डालें। पानी का यूज़ बहुत थोड़ा सा होता है इस आटे में, ज़्यादा नहीं होता। और इसे थोड़ा सा टाइट ही लगाएँ, क्योंकि थोड़ा सा आप रखते हैं इसे तो ये तब भी थोड़ा सा ढीला होता है, इसलिए आप इसे थोड़ा सा टाइट ही लगाएँ। यहाँ ध्यान रखना है आपको कि पानी का यूज़ आपको बहुत थोड़ा करना है। अब एक दो चम्मच घी डाल के और इस तरह से आप मसल के आटे को तैयार कर लें। अब आप देखिए इसमें इस तरह से लोइयाँ बना लें। मैं आपको पूड़ी की थोड़ी सी, जिसे पूड़ियाँ बनानी नहीं आती उनके लिए ट्रिक बहुत अच्छी है और आसानी से आपकी पूड़ियाँ तैयार हो जाएंगी। जैसे इस तरह की पूड़ियों के किनारे जो फट जाते हैं वो अच्छे नहीं लगते हैं, तो आप इस तरह से बेल लें। अगर आप इस तरह से बेलेंगे तो इस तरह से आपकी पूड़ी तैयार होगी। अब पहले आप इसे अच्छे से बेल लें और एक इस तरह की किनारे जिसके पैनी हो कटोरी के, उस तरह से इस, इसको काट दें और जो एक्स्ट्रा आटा होता है उसे अलग रख दें। अब ये थोड़ी सी हमें रखनी है, पहले सेक के बेल के रख लें, इसलिए थोड़ा सा इसमें मैंने सूखा कूटू का आटा ले लिया और फिर थोड़ी सी उसे और बेल लें, जिससे उसका साइज़ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। और आप इस तरह की पूड़ी को बनाकर देखना, आपकी हर पूड़ी फूलेगी। अब आप यहाँ देख सकते हैं पूड़ी देखो कितने अच्छे से फूल रही है और आपकी जो पूड़ी है बिल्कुल भी, चाहे आप इसे कितना भी करारा कर लेंगे लेकिन ये टाइट नहीं होगी खाने में बिल्कुल भी। इसे आप बहुत अच्छे से आराम से खा सकते हैं। अब यहाँ आप चाहे कितनी भी पूड़ी को तल लें लेकिन आपकी पूड़ी कड़क नहीं होगी और ये सॉफ्ट ही रहेगी खाने में। तो आप इस तरह से पूड़ी को ट्राई करिए और ये देखने में तो अच्छी लगेंगी और खाने में भी बहुत सॉफ्ट होती हैं, ऊपर से करारी और खाने में सॉफ्ट। तो यहाँ आप देख सकते हैं पूड़ी कितनी सुंदर तैयार हुई है। तो थाली भी यहाँ तैयार हो चुकी है। इसमें है लौकी की सब्जी और ये tilkichutni. चटनी की वीडियो ऑलरेडी है मेरे चैनल पर। और ये लौकी का रायता और ये व्रत वाली नमकीन। अगर गाइज़ आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you.